सब्सक्राइब लेकुम अलबाउट किट्समाल स्टान में खुशामदीद आज की वीडियो में मैं आपको बनाना सिखाऊंगी कि हम फाइब्रिक से यह यह इनके अपने घर के कपड़े से किस तरीके से अपनी स्टोरेज बकिट बनाते हैं एक मल्टी परपल स्टोरेज बनान के चीजों के लिए भी आप इसे यूज कर सकते हैं यहां पर मैंने इसकी बेस और साइड्स की कटिंग करके रखी हुई है तो मैं आपको बता देती हूं कि आपने किस तरीके से कटिंग करनी है यह देखे यह बही बेस है यानिके नीचे वाला पार्ट है और यह डबल इसके अंदर मैं बुक्रम रखके इसको हार्ट बनाओंगी आप इसको बुक्रम रखके हार्ट बना सकते हैं यानिकी से हार्ट करने के लिए क्लिए क्लिए यह कपड़ा है तो इसको हम इस फैब्रिक के अंदर आप बुक्रम भी रख सकते हैं वह जो हार्ट बाला बुक्रम तो आप उसके गर्दियों सलाई भी लगा सकते हैं लेकिन मैं इसमें बुक्रम को यूज करूंगे तो यह डबल फाइब्रिक है तो यह मेरी बेस है यानि के नीचे वाला पार्ट इतना है यानि के मुझे अपना बास्किट है उसका साइज इतना रखना है यह इसकी दो पीसी हम कट करेंगे एंपनी जो है विर्थ के हिसाब से की लेंद्ध के हिसाब से रखना और दो पीसी कि विर्थ के हिसाब से तो यह हमारी बेस हो गई यह देखें यह हमारी जो है वो विर्थ है विर्थ के पीजे हैं यह देखें यह तू पीसे हैं यह नो ही डू थे हैं और यह दोनो ही जो हैं वो इस सादब्ल फोल्ड पीकी जे है यह double fold pieces हैं दोनों और यह width wise हैं यानि कि हम इसको किस चीज़ से attach करेंगे, किस पार्ट से हम attach करेंगे, यानि किस की सिलाई कैसे लगाएंगे, हम इसके साथ यू लगाएंगे, इन दोनों की आपस में इस तरह सिलाई लगाएंगे, तो यह दो पार्ट जो है हमारे, यह इसकी measurement हमारी जो base थी, दो पार्ट जो है हमारी इस base के according measurement में लिय हुए ही, मैइ आप दो पार्ट जो मैं आपको nix लिखांगी, हो हमारी इस measurement की according होंगे, भी double डबल हैये double fabric है,"这 जे ऐक part यह है और यह है दोन डोनों पार्ट जो हैं Links के हिसा मेंद के हिस बहुँत आप करेंगे सबस्क्राइब इसके साथ और इसके साथ मैं एटेज करना है यह देखें यह सीधी साइड है सीधी साइड है यहां से हम इसकी स्टीचिंग कर लेकर जाएंगे यह साइड जो है थी तो इसको पूसमारी थी तो इसके साथ मैंने तो साइड्स को पिन आप कर लिया है यह देखिए यहां से भी आपकिया होगा और यहां से हुने कार्ड बोर्ड यह प्रेसा याय को प्रेस्ची आपका। यहाली साइड नहीं है, यह वाली सीडी साइड है और यहां से मैंने यह चीज़ ओपन रखी भी ताकि यहां मैं अपना हार्डबॉर्ड यहां कोई भी चीज़ कार्बॉर्ड रख सकते हूँ जो मुझे अवेलेबल हो आप भी रख सकते हैं आप इसको भी कर सकते हैं विज हाट वाला व्ट होता है जो नॉर्मली चांट्स के गले वगारा में तो भी होता है इसको में लेकिन इसमें बुक्रा में इसमें तो बोगा तो इसको सबसे द्यूदा इज़िए और प्राइस बनाने का तरीक यही है कि आप हैं तो अटाइड में पातब है थम और मुझे कर दो अब इसमें इंच करता चैट यह यह तो हम जब सबसे पहले यह इस तहरा ईसकी हमたाई कर लिए سब में हम पहलें तो सबह तो यह मत मुझे समझे, और यह वीव affect यह थीमιοर्स हमने दोनों साइड से स्टिच कर लिया है यह देखें दौन느 साइड से मैं इस स्टिच कर ले अभ इसमें एक साइड से इस वाली साइड को ओपन छोड़ दूँंगी ताकिस में मैं ह्टबाट लगा सकूं और फिर इसके बाद मैं हार्ड बॉर्ड लगाने के बाद दूसरे वाला कॉर्णन सेट करूंगी अभी हम क्या करते हैं अभी हम विर्थ वाइस जो है ना यानिकि यह जो साइड है इस वाली साइड से यह वाली साइड भी वैसे ओपन है तो एक साइड हम अपन रहें देते एक साइड कर देंगे तो इस तरह xcom.id से क्या करना है हमने यहां पर इस तरह जो है में यहां पर इसको भी पिन अप करके दिखाती हूँ कि यहां से अब हमने विर्त वाला रफ रा हम विर्त वाले लंबाई अब आप पैसे कर सकते हैं मैंने इस साइड पर थोड़ा सा घता सा मुझे मिल गया था वह लगा दिया आप निगा करना है कि अगर आप जहते हैं तो आप इस साइड अंदर इन यहां जहां से ऑपन है उतनी मेयरमेंट करके आप इसके अंदर हार्डबोर लगा दे इन सब के सब की एक एक साइड जो है वह ओपन है अभी फिल हाल तो आप इसमें एक हार्डबोर लगा देंगे तो यह होगा कि वह जो है जरा उसकी अंदर ग्रिप आ जाएगी वह जरा खड़ी रहेगी मेरे पास तभी हार्डबोर अवैलेबल नहीं इसलिए मैं सिर्फ कार्टन से य भी ईसको ऑपस में यहां पर अकठा करना है कमाइन करना है पिन अप करते हैं फिर उसके बार में दिखाती हो कि पिन अप करने के बाद आपने स्टिचिंग कैसे लगानी है सिंपल सा तरीका किया है कि आपने यहां से इस कॉर्णर से पकड़ना है इसको इसी कॉर्णर से लाते हुए देखें इस कॉर्णर से पकड़ेंगे एक पिन आप यहां पर टैच करेंगे इसके बाद दूसरी पिन आप यहां टैच करेंगे तीसरी पिन आप यहां टैच करेंग मैं इसकी दो साइड आपस में स्टिच कर दी हैं तो यह स्टिच होने के बाद मैं इसकी लिफ दिखाती हूं कि यह किस तरह से मैंने स्टिच की है यह कि इस साइड को भी मैंने आपस में स्टिच कर दिया और इस साइड को भी अमेरे पास यह वाली एक ओपन पार्ट बच किया तो मैं इसको भी इसे तरह स्टीच करदेंगे यानि कि यहां से तो यह मेरी पूरी एक बास्के टाइब बन जएगी यह देखें यह इस तरह के से जहने के दोव साइट से मैंने स्टेच कर दिया है अब यह जो यह वाला कॉर्नर और वू वाला कॉर्णर बच किया है इसको हम इसके साथ इसे तरह स्टेच कर देंगे यहनि कि जैसे मैं आपको बताय था कि यहां से स्टिч करना स्ट रहेंगे और उपार की तरफ इसको लेकर जाएंगे जहां से नीचे से स्टि करpowers st करने का ये फाइदा हो जाएंगा कि अगर कपड़ा छोटा बड़ा होता है तो वह उपर वाली साइट से निकल जाएगा यहन अब इसके दोनों बागे-दोनाससाइड दीज मिधस कर लिया था। यहां से तो पकड़ना से मैं नोशिल हुर रहा है । यहां से जैसे मैंने यह वाले side यह वाले side और यह वाले side협ीन जोइन किये। वह हम इसी तरह एस side से and areas side ूं कर लेंगे। तो यह हमारी – कम्प्लीट जो है वह इसकी लुक का जाए कि फिर हमारे पास उपट से स्टीच करने वाला बच चाएका तो मैं इसके दूना साइड स्टीच करने के बाद आपको दिखाती हूं इसके यह कंप्लीट जो है चारो साइड है कॉर्णर चारो कॉर्नर सिलके त्यार हो गए देखें क्योंकि यह से स्टीच करना है तो इसके हैं इसे मौर्नर में कि पेस्ट उपासि अद्धिंग वह थेलए कि यहां से कर लेंगे यह से सुते हैं अपनी शर॥ के कर दामन मौर को मौड ते हैं तो इसी हैं हम सपासि घ्राल utilization एजु़ाई तो इसको मौर लेंगे क्योंकि ये मैंने इसके अंदर कोई हार्ट बॉर्ड या बुकरम वगरा नहीं लगाया तो ये इस तरह ये मुड़ी हुई है और मुझे आपको शोग करने के लिए इसमें ट्वाइज वगरा रखने पड़े ताकि मैं आपको इसके सारी साइज दिखा सकूँ ये देखें ये अगर आप इसमें हार्ट बॉर्ड रखाएंगे तो ये बड़ी हार्ट सी बनेगी और आपके जैसे प्लास्टिक के बकिट्स बगरा होती है उस तरह हो जाएगी तो मैंने इसको क्योंके वाउशेबल बनाना था ताकि इसमें टाइम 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 इसको वाउश कर सकूँ और गुक्रम का यूज मैं करना नहीं चाहरी थी इस वह से तो ये कुछ इस तरह की बनेगी तो आप इसके साथ आप एक और काम भी कर सकते हैं आप यहां पर होल्डर्स भी बना सकते हैं या जो हमारे हैंड पर्स के हैंड होल्डर्स होते हैं उस तरह कि आप इस तरह कि यहा भी रख सकते हैं, हुआ बच्छों को दे सकते हैं, कि वो इसमें twice, बगेर अपने साहर रख सकें इसके लावा आप अपनी revolutionary की चीजें भी इसमें रख सकते हैं बच्चों के जो off-season की dresses होते हैं उसके जेने भी आप बनाकर पजू कर रख सकते हैं तेंक यू जी, अलाह आफेज,